नमस्कार, मैं हूं arjita mishra और आप देख रहे हैं India Public Khabar. delhi से लेकर महाराष्ट्र और झारखंड तक इस वक्त सियासी फिजाएं बड़ी तेजी से रुख बदल रही हैं। वजह है आगामी विधानसभा चुनाव। महाराष्ट्र में एक राउंड और झारखंड में दो राउंड के चुनाव 13 और 20 नवंबर को होने हैं। उधर राजधानी delhi में भी अगले साल चुनाव क्यू में है। वहीं haryana और जम्मू कश्मीर में Congress की खराब परफॉर्मेंस के बाद महाराष्ट्र और झारखंड विधानसभा चुनाव Congress के लिए साख का सवाल बन चुके हैं। लेकिन इन सब के बीच पहले delhi में अकेले चुनाव लड़ने का ऐलान करके Congress को झटका देने वाली Aam Aadmi party अब झारखंड और महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव में भी Congress को बड़ा सरप्राइज देने की पूरी तैयारी में है और इसके लिए पार्टी ने रोड मैप भी तैयार कर लिया है। जेल से बाहर आने के बाद से delhi के ex chief minister arvind kejriwal ने बैक टू बैक लिए कई बड़े फैसलों से हर किसी को चौंका दिया। पहले मुख्यमंत्री की कुर्सी छोड़कर आतिशी को कमान सौंपी, फिर Congress से haryana चुनाव को लेकर सीट शेयरिंग पर बात ना बनने के बाद अकेले ही 90 में से 89 सीटों पर कैंडिडेट उतार दिए। साथ ही जम्मू कश्मीर में भी अकेले दम पर चुनाव लड़ा। haryana में तो झाड़ू का जादू नहीं चला, लेकिन जम्मू कश्मीर की एक सीट डोडा पर जरूर पार्टी को जीत हासिल हुई और जम्मू कश्मीर ऐसा पांचवां राज्य बन गया जहां Aam Aadmi party का विधायक है। सबसे बड़ा तो Kejriwal ने इन चुनावों के बाद Congress को झटका दिया, ये ऐलान करके कि delhi में Congress के साथ नहीं बल्कि अकेले Aam Aadmi party चुनाव लड़ेगी। तो वहीं अब एक बार फिर से Aam Aadmi party के भीतर महाराष्ट्र और झारखंड चुनाव को लेकर जो चर्चाएं तेज हैं वो Congress के लिए एक बार फिर चौंकाने वाली साबित हो सकती है। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो Aam Aadmi party ने झारखंड और महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव लड़ने को लेकर लगभग फैसला कर लिया गया है। कहा जा रहा है कि Aam Aadmi party दोनों ही चुनाव में कैंडिडेट उतारकर डायरेक्ट पार्टिसिपेट नहीं करने वाली, यानी कि झारखंड विधानसभा चुनाव में Aam Aadmi party अपने प्रत्याशी नहीं उतारेगी। साथ ही महाराष्ट्र के चुनाव में भी इस बात की संभावना ज्यादा है कि पार्टी चुनाव नहीं लड़ेगी। हालांकि महाराष्ट्र में पार्टी की राज्य इकाई संगठन को और विस्तार देने के लिए चुनाव लड़ना चाहती है, लेकिन शीर्ष नेतृत्व से मंजूरी मिलने की पॉसिबिलिटी ना के बराबर दिख रही है। जानकारी के मुताबिक आला कमान ने पार्टी की महाराष्ट्र और झारखंड राज्य इकाइयों से रिपोर्ट मांगी है और इस बात की बहुत कम संभावना है कि शीर्ष नेतृत्व महाराष्ट्र में कुछ विधानसभा सीटों पर चुनाव लड़ने के लिए सहमत होगा, क्योंकि ऐसा कहा जा रहा है कि आपकी योजना है कि महाराष्ट्र में इंडिया ब्लॉक को मजबूत करने पर फोकस किया जाए। पार्टी महाराष्ट्र में मतदाताओं के मन में और ज्यादा भ्रम पैदा नहीं करना चाहती।
बड़ी बात यह है कि भले ही haryana विधानसभा चुनाव में Aam Aadmi party ने बेहद शर्मनाक प्रदर्शन किया, यहां तक कि पार्टी का haryana में खाता तक नहीं खुला, लेकिन जम्मू कश्मीर की डोडा विधानसभा सीट पर जीत हासिल करने के बाद पार्टी का मनोबल कश्मीर में जरूर बढ़ा है और Aam Aadmi party काफी एक्साइटेड भी है। हालांकि ये सवाल भी है कि क्या पार्टी महाराष्ट्र और झारखंड में भी विधानसभा चुनाव में अपने उम्मीदवार उतारेगी या नहीं, क्योंकि ऑफिशियली इन दोनों ही राज्यों में Aam Aadmi party के चुनाव लड़ने पर कोई फैसला नहीं हुआ है। महाराष्ट्र और झारखंड में आपका संगठन अभी शुरुआती दौर में ही है। Aam Aadmi party की पीएसी इस पर फैसला लेगी। एक सवाल यह भी है कि अगर जम्मू कश्मीर में एक सीट पर जीत के बाद भी Aam Aadmi party महाराष्ट्र और झारखंड में चुनाव न लड़कर कुर्बानी देने को तैयार क्यों है? दरअसल आला कमान को ऐसा लगता है कि अगर महाराष्ट्र और झारखंड चुनाव Aam Aadmi party लड़ती है और वो खराब प्रदर्शन करती है तो इसका नेगेटिव असर delhi विधानसभा चुनाव पर होगा। इससे bjp को परसेप्शन बनाने में मदद मिलेगी, क्योंकि delhi में भी जनवरी और फरवरी महीने में विधानसभा चुनाव हो सकते हैं। यानी delhi में विधानसभा चुनाव में बस तीन से चार महीने ही बाकी है। ऐसे में Aam Aadmi party कोई भी ऐसा रिस्क नहीं लेना चाहती, कोई ऐसा कदम नहीं उठाना चाहती जिससे bjp को उसके खिलाफ नैरेटिव बनाने में मदद मिले। इसलिए भी Aam Aadmi party ने यह फैसला किया है कि वो महाराष्ट्र और झारखंड चुनाव नहीं लड़ेगी, बल्कि इंडिया गठबंधन को समर्थन देगी। हालांकि अभी तक पार्टी की ओर से इसको लेकर कोई भी आधिकारिक बयान नहीं आया है। उधर delhi चुनाव को लेकर bjp सत्ताधारी Aam Aadmi party को घेरने के प्रयास में जुट गई है। पिछले चुनाव में bjp ने arvind kejriwal की सरकार को घेरने के लिए सीएए, एनआरसी, रोहिंग्या और राम मंदिर जैसे मुद्दों पर चुनाव लड़ा था, लेकिन जानकारी के मुताबिक अब bjp पिछली बार के मुद्दों की बजाय बाकी जरूरी मुद्दों पर फोकस करेगी। bjp ने आपका मुकाबला करने के लिए पानी, सड़क और हवा जैसे तीन बुनियादी मुद्दों के रूप में अपनाने का फैसला किया है। पिछले चुनाव की बात करें तो Aam Aadmi party यहां सत्तर में से बासठ सीटें जीती थी, bjp के हिस्से केवल आठ सीटें ही आई थी। वहीं Congress पिछले दस साल से delhi की विधानसभा में एक भी सीट हासिल नहीं कर सकी है। लोकसभा चुनाव के बाद ये पहला मौका होने वाला है जब bjp और Congress नहीं बल्कि राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन यानी कि एनडीए और विपक्षी इंडिया ब्लॉक के बीच सीधी टक्कर होने वाली है। महाराष्ट्र में bjp की अगुवाई वाले महायुति गठबंधन में मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे की शिवसेना, अजित पवार की एनसीपी शामिल है। वहीं इंडिया गठबंधन वाले महाविकास अघाड़ी में Congress के साथ उद्धव ठाकरे की शिवसेना और शरद पवार की एनसीपी है। महाराष्ट्र में एनडीए की ड्राइविंग सीट पर जहां एकनाथ शिंदे की शिवसेना है, तो वहीं झारखंड में इंडिया ब्लॉक की अगुवाई हेमंत सोरेन की लीडरशिप में झारखंड मुक्ति मोर्चा यानी कि जेएमएम कर रही है, जिसमें Congress, आरजेडी और लेफ्ट पार्टियां शामिल हैं। साथ ही इंडिया ब्लॉक के सामने लोकसभा चुनाव के बाद इस पहली बड़ी चुनावी फाइट में जीत के साथ delhi और बिहार चुनाव से पहले जीत का मोमेंटम बरकरार रखने की भी चुनौती होने वाली है।
यहाँ आपको याद दिला दें कि चुनाव आयोग ने महाराष्ट्र और झारखंड विधानसभा चुनाव की तारीखों का ऐलान कर दिया है। महाराष्ट्र में जहां एक ही चरण में मतदान होगा, जबकि झारखंड में दो चरणों में वोट डाले जाएंगे। महाराष्ट्र में 20 नवंबर को वोटिंग होगी, जबकि झारखंड में 13 और 20 नवंबर को वोट डाले जाएंगे और दोनों ही राज्यों के चुनावी नतीजे 23 नवंबर को आएंगे। इसको लेकर सभी सियासी दलों ने अपनी अपनी चुनावी तैयारी तेज कर दी है। महाराष्ट्र में मेन मुकाबला महायुति और महाविकास अघाड़ी के बीच है, तो वहीं झारखंड में सीधा मुकाबला जेएमएम, Congress, आरजेडी के इंडिया गठबंधन और bjp के नेतृत्व वाले एनडीए के बीच है। हालांकि आपने अभी इन सभी चुनावों में ना उतरने को लेकर कोई औपचारिक घोषणा नहीं की है। ऐसे में देखना होगा कि आगे चलकर सियासी ऊंट किस करवट बैठता है। फिलहाल इस राजनीतिक विश्लेषण में फिलहाल के लिए इतना ही। देश और दुनिया की बाकी तमाम बड़ी खबरों के अलावा महाराष्ट्र और झारखंड विधानसभा चुनाव से जुड़ी सभी लेटेस्ट अपडेट्स के लिए बने रहें India Public Khabar के साथ। हमारे YouTube Channel को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें।